Hi everyone, welcome back to Indian Home and Recipes with Neena. मैं हूं नीना और आज मैं आपके साथ बात करने वाली हूं एक ऐसे फल के बारे में जिसको खाने या जूस पीने से बढ़ती उम्र के लक्षण जो चेहरे पर नज़र आते हैं, जैसे कि झुर्रियाँ, झाइयाँ, इन सबको नेचुरल तरीके से रिपेयर करता है। यानी कि अगर आप साठ के हैं ना तो आराम से चालीस के नज़र आओगे, इतना असरदार है ये फल। जी हाँ, आज मैं बात करने वाली हूँ विटामिन ई से भरपूर Blueberry फ्रूट की, जिसे हिंदी में नीलबदरी कहते हैं। हमारी स्किन को लंबे समय तक जवान रखने के लिए विटामिन ई सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है, जो कि इस फल में भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इसके अलावा Blueberry फल एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भी भरपूर होता है, जिससे कि हमारे पेट का हाजमा सही बना रहता है और पेट का हाजमा अगर सही बना रहेगा ना तो फिर बीमारियां भी ज़्यादा नहीं लगती हैं। तो Blueberry जूस निकालने के मशीन या बिना मशीन के दो बेहद आसान तरीके लेकर आई हूँ। मेथड पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए देखें। Fresh homemade hygiene blueberry juice बनाने के लिए यहाँ मैंने ये Blueberry ली है। इसे हम डायरेक्टली भी खा सकते हैं क्योंकि ये बहुत ही सॉफ्ट होती है, लेकिन अगर किसी वजह से नहीं खा पा रहे हों तो फिर हम इसका जूस या स्मूदी बना सकते हैं। सबसे पहले मैं इसे धोने वाली हूँ। तो ये देखिए, मैंने एक बाउल में पानी लिया है और यहाँ पर ले रही हूँ मैं जो चाइनीज़ डिशेज़ में हम यूज़ करते हैं वाइट विनेगर, लगभग आधा चम्मच मैं इसका ले रही हूँ। और अब ये जो Blueberry है इसको मैं इसमें डाल दूँगी और पाँच मिनट में इसी पानी में रहने दूँगी, क्योंकि हम किसी भी फ्रूट को जब छिलके समेत कंज्यूम करते हैं तो उस छिलकों पर कई तरीके के बैक्टीरिया होते हैं और अगर हम इसे इस तरीके से विनेगर वाले पानी में धो लें तो काफ़ी हद तक बैक्टीरिया ख़त्म हो जाता है। और उसके बाद फिर मैं इसे सादे पानी से धो लूँगी। तो ये देखिए, मैंने इसे धो लिया है और अब इससे बनाने वाली हूँ मैं दो तरीके से जूसेस। तो सबसे पहले मैं ब्लेंडिंग जार में ही बनाने वाली हूँ। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पर ब्लेंडिंग जार लिया है और इसमें मैंने इस तरीके से ये Blueberry को डाल दिया है और साथ में मैं ले रही हूँ इसमें लगभग दो से तीन चम्मच पानी के, ताकि इसमें आसानी से इस, ये स्मूथ से ब्लेंड हो सके। ये देखिए, और अब इसे मैं ब्लेंड कर लेती हूँ। तो ये देखिए, ये ब्लेंड हो चुका है और इसमें मैंने थोड़ा सा पानी और मिला दिया था क्योंकि ये अच्छे से ब्लेंड नहीं हो पा रहा था। और अब इसे मैं छन्नी से छान लेती हूँ। तो ये देखिए, बड़ी आसानी से इसमें फाइबर नहीं रहा है, जितना हो सका उतना ब्लेंड हो चुका है। और ये देखिए, ये काफ़ी स्मूथ हो गया है। इसे आप अपने फेस पर एज ए स्क्रबिंग की तरह इस्तेमाल कर सकते हो। और ये देखिए, ये जूस निकल के आ गया है। इसे मैं गिलास में निकाल लेती हूँ। और ये देखिए, fresh homemade hygiene blueberry juice बनके तैयार हो चुका है। है ना कितना आसान। चलिए अभी सेकंड मेथड भी देख लेते हैं।
सेकेंड मेथड से जूस बनाने के लिए यहाँ पर मैं इस्तेमाल करने वाली हूँ मिनी हैंड जूसर का। तो यहाँ पर ये मैंने धुली हुई Blueberry को डाल दिया है इसमें और इसके आगे देखा देखिए किस तरीके का स्क्रबर बना होता है। अब इससे मैं हल्के हल्के से इसे स्क्रब करूँगी और इसका जितना भी जूस है वो लगभग एक मिनट में ही निकल के आ जाएगा, क्योंकि Blueberry काफ़ी सॉफ्ट होती है तो इसे बड़ी ही आसान है स्क्रब करना। तो ये देखिए कितनी आसानी से ये स्क्रब हो जा रही है। जूसेस की और भी वीडियोस मैं शेयर कर चुकी हूँ, जिन सब के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स या आई बटन पर मिलेंगे। तो जिन्होंने उन वीडियोस को नहीं देखा है जाके देख सकते हैं, आपको बहुत ही आसान आसान तरीके मिलेंगे जूसेस निकालने के। तो ये देखिए, तो लगभग एक मिनट हो चुका है। अब इसमें मैं हल्का सा पानी मिला लेती हूँ। लगभग दो से तीन चम्मच पानी मिलाए हैं ताकि इसके आसपास का जितना भी जूस है ना इस फाइबर के बीच का वो भी निकल जाए। तो ये देखिए कितना बढ़िया सा जूस निकल के आ गया है और कितनी आसानी से निकला है। इसमें मैंने थोड़ा सा पानी भी मिलाया था, लगभग दो से तीन चम्मच। और अब इसे मैं जाली वाली छन्नी से छान लेती हूँ। नीचे बाउल रखा है और इसमें देखिए इस तरीके से मैं आसानी से छान लूँगी, क्योंकि इसका जो ये ढक्कन है ना इस पर भी काफ़ी फाइबर है, जिसमें भी अभी भी मुझे लग रहा है काफ़ी जूस है। तो एक बार इसे भी मैं इस तरीके से किसी भी स्पैचुला से इसे प्रेस करते हुए इसका जूस निकाल लेना है। तो ये देखिए मैं स्पैचुला से हल्के हल्के से जब इसे प्रेस कर रही हूँ तो बड़ी आसानी से इसका जूस निकल के आ जा रहा है। ये देखिए है ना कितना आसान। तो देखिए बढ़िया सा जूस बन गया है। तो अगर इलेक्ट्रिसिटी नहीं है तो हम इस तरीके से मिनी हैंड जूसर से भी आसानी से निकाल सकते हैं। चलिए इसे भी मैं गिलास में निकाल लेती हूँ। तो इस तरीके से ये बढ़िया सा फ्रेश HOMEMADE HYGIENE JUICE निकल के आ गया है। तो दो मेथड शेयर करे हैं, दोनों ही बेहद आसान है, दोनों में से कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मेथड पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा और ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।